जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, हिंदू पंचांग के अनुसार अक्षय तृतीया का पर्व वैशाख माह के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि को मनाया जाता है। अक्षय का मतलब है जिसका कभी क्षय न हो। इस दिन किए गए शुभ कार्यों का कभी भी क्षय नहीं होता है। दोस्तों, अक्षय तृतीया को आखा तीज के नाम से भी जाना जाता है। शास्त्रों के अनुसार अक्षय तृतीया अभुज मुहूर्त होता है। इस दिन बिना पंचांग देखे कोई भी शुभ कार्य किया जा सकता है, क्योंकि शास्त्रों के अनुसार इस दिन को स्वयं सिद्ध मुहूर्त माना गया है। किसी भी मांगलिक व नए कार्य की शुरुआत करने के लिए अक्षय तृतीया का दिन बहुत ही शुभ माना जाता है। इसके अलावा इस दिन सोना व चांदी खरीदने का बहुत अधिक महत्व है। इस दिन सोना चांदी खरीदने से शुभ फल की प्राप्ति होती है। दोस्तों, भगवान परशुराम जी ने अक्षय तृतीया के दिन ही अवतार लिया था। इसके अलावा अक्षय तृतीया के दिन से ही चार धाम की यात्रा भी शुरू हुई थी। दोस्तों, अक्षय तृतीया पर ही माँ गंगा स्वर्ग से धरती पर अवतरित हुई थीं। इसके अलावा अक्षय तृतीया के दिन माँ अन्नपूर्णा का जन्म दिवस भी माना जाता है। अक्षय तृतीया के दिन भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की विशेष पूजा अर्चना की जाती है। इस दिन श्री हरि विष्णु जी और माता लक्ष्मी की पूजा करने से दसों दिशाओं से सौभाग्य और धन की प्राप्ति होती है। तो चलिए जान लेते हैं कि साल 2024 में अक्षय तृतीया का पर्व कब मनाया जाएगा। तो आपको बता दें कि तृतीया तिथि की शुरुआत 10 मई 2024 की प्रातःकाल चार बजकर सत्रह मिनट पर हो जाएगी और तृतीया तिथि की समाप्ति 11 मई 2024 की प्रातःकाल दो बजकर पचास मिनट पर होगी। तो इस हिसाब से इस साल अक्षय तृतीया का पर्व 10 मई 2024 दिन शुक्रवार को मनाया जाएगा और पूजा का shubh muhurat 10 मई को सुबह पाँच बजकर तैंतीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर अठारह मिनट तक रहेगा। इस shubh muhurat की कुल अवधि छः घंटा चवालीस मिनट की रहेगी और सोना खरीदने का shubh muhurat सुबह पाँच बजकर तैंतीस मिनट से लेकर देर रात दो बजकर पचास मिनट तक रहेगा। दोस्तों, अक्षय तृतीया के दिन प्रातःकाल सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि करके स्वच्छ वस्त्र धारण करने के बाद भगवान विष्णु जी, माता लक्ष्मी और कुबेर जी की पूजा करनी चाहिए। एक लकड़ी की चौकी पर पीले या लाल रंग के वस्त्र बिछाकर भगवान को स्थान दें और उन्हें पंचामृत से स्नान कराएं। इसके बाद तिलक लगाएं, फूल माला आदि अर्पित करें, धूप दीप जलाएं। इसके बाद आप नैवेद्य में जौ, गेहूं, सत्तू, ककड़ी व चने की दाल आदि का भोग लगाएं। इसके बाद हो सके तो विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करें। फिर आप आरती करके विधिवत पूजा को संपन्न करें। दोस्तों, इस दिन भगवान विष्णु के छठे अवतार परशुराम जी का जन्म हुआ था, इसीलिए आज के दिन परशुराम जी की पूजा करना बेहद ही शुभ माना जाता है।
इसके अलावा अक्षय तृतीया के दिन दान करने का विशेष महत्व है। इस दिन किए गए दान से कई गुना फल की प्राप्ति होती है। आप अक्षय तृतीया के दिन चावल, आटा, दाल, गुड़, चना, घी, नमक, तिल, ककड़ी आदि चीज़ों का दान करें। इससे आपको सुख और समृद्धि की प्राप्ति होगी। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी ज़रूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल है तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।